के वहां पे मुझरम किया है जो वहां पेश हुआ है और सुप्रीम कोड के चीफ जसर्स ने बच्ची का रिष्टा दे दिया उसके और दे अर लिबिंग हैपी ली इन कैनिडा फरेवर मेरा मसर ने कि साइन करा के ले लो कुछ भी नहीं होगा ये जो इतना शोर मचा है ना के जनाब पंडोरा पेपर में ये निकलाया और पंडोरा पेपर में वो निकलाया कुछ भी नहीं होगा उसकी वज़ा ये है कि हमारे मुलक के अंदर ताकतवर तपके को कुछ भी नहीं होता नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं फिर बापस आगया हूँ आपके सामने एक नई वीडियो के साथ गाइस वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रहेगी रिक्वेस्ट प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें इसी इंतिकान लिया जाएगा और जिस तरह आपने फरमाया है कि हमारी वाहिद प्राड़क्ट जिसमें हम बड़े एक्सपर्ट हैं वो इस अ कॉरॉप्शन और उसकी एक बेमिसाल जो है अपने उसको मेरे मस्द अपनी शनास जो है दुनिया में और मजीद बढ़ाई है जिस यह हर एक इंसान को पता है शरजील मेमन साब का को करेक्टर छुपा था किसी से पहले कि यह इसमें पंडोरा बाक्स में पंडोरा पेपर्स में आया यह एक और हर इंसान को पता है अफसोस के साथ यह कहुँगा कि हर बंदे के हाथ में अब कंप्यूटर है और बिल खसूस जो इस वकत बेरोजगार पड़े लिखे बेरोजगार है वो तो बिचारे अपने पाम के उपर सारी दुनिया की खबरें पड़ते हैं ना सिर्फ पाकस्तान की खबर यह बननी थी कि अगर खान साब ने स्विट्टर लैंड से इतना पैसा वापस ले लिया खान साब ने जो जिहाद था इन्होंने तीन सो एस्पी जो है पाकस्तान में से कुरॉप्शन से निकाल दिये खबर यह होती थी कि हमने इतने डिप्टी कमिशनर निकाल दिये हमने इस देखें यह यह पंडोरा पेपर्स तो भारत अभी इतना मेनत करके जनलिस्टों ने बनाए रेगरो मेरा मकसद है कि यह बताएं कि इसकी कोई खबर किसी मैं समयता हूं स्वाय चैनल्स पर किसी पाकस्तानी का कोई इंट्रस नहीं इस खबर में उसकी वज़ा यह है कि मैं कई दफ़ा यह कह चुका हूं कि कॉरॉप्शन जो है हमारे डियाने का हिस्सा बन चुका है हमारे बोन मेरों में जा चुकी है कुरॉप्शन मैंने कई दफ़ा इसका अंदिया दिया आपको कहा है कि आप करोना आपका कुछ नहीं पकाड़ेगा अफगान क्राइसिस से भी शायद बच जाए आप हर चीज़ से बच जाएंगे इस कुरॉप्शन से नहीं बचेंगे इ इस पर खासाब अलेक्शन जीते हैं उन्होंने कहा था कि मैं अकाउंटबिलिडी करूंगा और अभी तक जीरो अकाउंटबिलिडी एक पैसा बार से नहीं आया वापस और बस निशान देए यहां खासब महुलियाद की कांफरंस में लंदन जाने का प्रोग्रम बनाएं त तो ये एक मैं समिचता हूँ कि उस कौम जहां तक अभी तक भुटो जियंदा है जहां पर अभी तक नारा लगा रहे हैंगे खाण। मेरा मकसद उस कौए पंडूर यह पेंडगा रोड़ा क्या करेगााँ यहाँ पे से चेटे लग रहे हैं कुरूप्शन heek चोटा सा यह एक कत्रा पानी का यह पंडूरा पेपर क्या करेंगे कं से these सी तριके से Servet Digital प्राइन अब जिस त्रिके से हर्ड डीपार्टमेंट में आ कुम सा डिपार्टमेट जा कुरॉप्षन नहीं है और बल के यहां बार बार यह कहता हूं जो इस वोकत पाक्सतान में हो रहा है जिस त्रीक पाक्स डालर फ्री फाल पे गिर रहा है नीचे किसी बंदे की जिसकी बीस से पच्चीस दारे अवरेज तरखा है उसका बजट बना के दिखाए तो सबसे बड़ी खबर वो होगी ये खबर नहीं है इस खबर का क्या है मेरा मसद है तो पता है आज कर मैं समयता हूं जो जिनके नाम न तो इसका चीबस अब देखें और जिस तरीके से कौम को चुप तराने का तरीका का ये भी कौम को पता है कि जिस चीज को कुछ ना करना उस पे कमिशन बना दिया जाता है चार रिटायर हाई कोड जो या सुप्रीन कोड के जज होंगे उनकी लाटरी निकल आई है उसकी मैं समझता हूं कि इडन हाउजिंग सुसाइटी का केस एक उसको लास्कूलों में पढ़ाना चाहिए कि वहां पे मुल्जम मुझरम गया है जो वहां पेश हुआ है और सुप्रीम कोड के चीफ जैस ने बच्ची का रिष्टा दे दिया उस और लिविंग हैपिली इन पिष्टे आफर कर देते हैं मुझरम को मुझरमों को मेरे मेरे लिए तो खेर एक एक बहुत बड़ा बेरे लिए एक शाक है कि किस बेहसी से इसमें पाकस्तान को इस चीज़ को डाइजस्ट करना है और मेरा मकस्ता देख किसका कुछ स्वाएश वह रहे हैं आजकर बहुत सबस्क्राइब कोई लोग कह रहे हैं जी कब इगा के यहाफ शूर कप्रीज कुछ केहते हैं जी नहीं थैजीं ने तो इजीव अजीव स्टोरी न बता रहे हैं लेकिन कौम का कौई इंटरेस नहीं इसमें क्वाम इस बुरे त्रीके से पैस रही है जिस तरह बीज्ली की र कर रहे हैं इसमें कुछ मेरे खियाल में कुछ भी नहीं इसका रिजार्ट जीरो लेकिन तारड सब एक बात बता है ये जो आई सी आई जे की रिपोर्ट आई उन्होंने कहा इमरान खान ने तो बात बात की थी कि मैं बड़े क्लीन लोक लेके आँगा लेकिन ये जो खुसर व उमरान खान साब ने बुदा दिए है उन को लिए है उन को डिस्कॉलेफाई होने से बुचा लिया अर ये इनर सरकल जो है ये बहुत रावा पैसा जो है बाहर लेके गया है तो आप क्या समझते हैं कि खान साब भी अपनी जस Gसरा मرضी के लोगों को हाथड दालने के करते हैं अब बाकी लोग जो उनके अंदर के दोस्त हैं क्रीबी साती हैं उन से क्या उनको को financial support की उमीद है अगले elections में यह समझते हैं कि अगर मैंने इन्हें के उपर हाथ डाल लिया जैसे खुसरों बक्तियार है फैसल बाड है और अभी तो फरीदी साब का भी नाम आ गया है जो इमरांग कान साब के बड़े करीबी हैं समझे जाते हैं क्या नाम है उनका वो जो जिल्मी पिशावर जिल्मी देखा इसमें आपको बता दूँ पैंडोरा पैपर्स को लेकर बेसीकली चर्चा हो रही थी पैंडोरा पैपर्स में पाकिस्तान के 700 लोगों के नाम आए हैं 700 लोगों के नाम पाकिस्तान में आना एक बड़ी बात है भारत में 300 लोगों के नाम आए है पाकिस्तान में इसलिए बड़ी बात ही क्योंकि पाकिस्तान की आ तो सचिन तेंदल्कर आपको भी बता है कि दुनिया के काफी लंबे समय तक सबसे कमाई करने वाले क्रिकेटर है prayer तो उनकी बाँ प्रौपटी हो भी सकती है लेकिन पाकिस्तान में जो जादतर लोग है वो पाकिस्तान की आर्मी से बेलोंग करते हैं पाक스ان के जाएधह दाइए लोग है जो पाकिस्तान के पॉलिडीशियन है। तो यहां पर वही बात को लेकर साजित तरार चर्चा कर रहे थे। साजित तरार पाकिस्तानी मुलक आमेरिकन नागरिक हैं अमेरिका में रहते हैं तो यह बता रहे हैं पाकिस्तान के जाद दर लोग है जो पाकिस्तान के पॉलिडिशन है तो यहां पर वही बात को लेकर साजित तरार चल्चा कर रहे थे साजित तरार पाकिस्तानी मुलक अमेरिकन नागरिक हैं अमेरिका में रहते हैं मतलब जजजस जिसके खिलाफ फैसला सुना रहे हैं आरोपी के खिलाफ वो आरोपी बहुत पैसा वाला है बहुत ही बड़ा आदमी है अगर बाहर उसकी प्रॉपर्टी है तो जजजस उस से अपनी बेटी की साधी कर देते हैं आप समझ रहे हों ये कितिनी बड़ी बात है मतलब ये दुनिया में सायदी ये फिल्मों में आप में देखा होगा कि जजिस ही मुझरिम की बेटी से साधी कर देते हैं और बाहर स्टेल हो जाते हैं तो जजिस तो डेफिनेटली फिर उसके पक्च में ही पैसला पैसला सुनाएगा तो ये चीज सायदे पनामा पेपर्स को लेकर नवास सरीब को जाना पड़ा था हलांकि पनामा पेपर्स को लेकर उन्हें नहीं जाना पड़ा था दूसरे आरोप की वज़े से वो उनको सज़ा हुई थी लेकिन पनामा पेपर्स को लेकर उन्हें काफी मतलब इमरान खान ने एक पूरा एक आंदोलन खड़ा किया और उसके बाद नफरत उनके खिलाप आ गई और जंता उन्हें एक बेलें सावज ने लगी लेकिन अब जो पैंडोरा पेपर से इसमें उससे ज़्यादा करप लोग है इमरान खान की पार्टी के लेकिन इसमें होना कुछ नहीं है क्योंकि बेसिकली इसमें जो ज़्यादतर लोग हैं वो पाकिस्तानी फौच के हैं तो पाकिस्तानी फौच के खिलाप बोलने की किसकी मतलब वकाद है वो तो पाकिस्तान की आर्मी जो कुछ कहेगी पाकिस्तान का मीडिया वही कहेगा तो पाकिस्तान का मीडिया से तो आप य उमीद ना रखें कि ये में इस्ट्रीम मीडिया में ये बातें करें और पाकिस्तानी आर्मी के खिलाब खुल कर पैंडोरा पेपर्स को लेकर सवाल उठाए कि पाकिस्तानी जर्नल्स की प्रॉपटी बाहर क्यों है पाकिस्तान के बहुत फीमस जर्नल्स जैसे की पर्वेज मुसर्रब जर्नल कयानी और जो अभी कुछ समय पहले एक जर्नल था जो आईसाई का चीफ था डी जी आईस पियार उसका नाम आसिफ बाजबा साइद आसिफ बाजबा उसकी प्रॉपटी बाहर है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं गफूर जर्नल गफूर उसकी प्रॉपटी बाहर है बच्चे फ्रांस में पढ़ते हैं उसके और फ्रांस के खिलाप यहाँ पर यह लोग आपने देखा होगा पाकिस्तान में कितना हंगामा होता तो पाकिस्तान की आर्मी का एक रिकॉर्ड हिस्ट्री रही है दोस्तों वीडियो अच्छा लगए तो प्लीज आनको सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें